हेलो एवरीवन, मैं हूं कनिष्का शर्मा और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल allschoolscolleges में। तो आज मैं आपसे बात करूंगी BSc dairy technology course के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत तीन दशकों से दूध उत्पादन के क्षेत्र में नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है। आपको बता दें कि दुनिया का एक चौथाई हिस्सा डेयरी उद्योग के माध्यम से ही अपनी रोजी रोटी चला रहा है। तो जैसा कि आप सभी अनुमान लगा सकते हैं कि डेयरी इंडस्ट्री कितनी बड़ी है और ज़रूरी भी है, क्योंकि ये बच्चों से लेकर उम्र दराज लोगों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी की एक तरह से खुराक मानी गई है। आपने देखा होगा कि छोटे बच्चे को भी दूध पिलाया जाता है और एक उम्र दराज इंसान को भी जब वो काफ़ी बूढ़ा हो जाता है तब उसे दूध ही दिया जाता है, क्योंकि वो कुछ खा नहीं सकता। तो अगर आप भी इस इंडस्ट्री में जाने का फैसला लेते हैं तो ये फैसला आपके करियर को चार चांद लगा सकता है। जी हाँ, आजकल स्टूडेंट्स की पसंद डेयरी इंडस्ट्री भी बन चुकी है। तो आज मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो के जरिए इस कोर्स से रिलेटेड सारे इंफॉर्मेशन, जैसे कि आप ये कोर्स कहाँ से कर सकते हैं, क्या Eligibility है इस कोर्स को करने की, यानी कि इस कोर्स को करने की योग्यता, और इस कोर्स को करने के बाद आप कहाँ-कहाँ काम कर सकते हैं। जी हाँ, आपको बता दूं कि dairy technology में दूध उत्पादन, दूध प्रोसेसिंग, स्टोरेज, पैकेजिंग, ट्रांसपोर्ट और सभी तरह के काम इस कोर्स में सिखाते हैं। ये डिग्री कोर्स मेनली डील करता है दूध या दूध से बने प्रोडक्ट्स की पैकेजिंग पर, उनके स्टोरेज पर और दूध या दूध से बने प्रोडक्ट्स की न्यूट्रिशन वैल्यू को भी, यानी कि पोषण तत्व को भी चेक करना सिखाया जाता है। तो अब देखते हैं इस कोर्स को करने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए कैंडिडेट के पास। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि ग्रेजुएशन करने के लिए ट्वेल्थ पास होनी चाहिए विद साइंस स्ट्रीम और रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से वो पास होना चाहिए। साथ ही मिनिमम परसेंटेज जो होनी चाहिए ट्वेल्थ में वो आपकी होनी चाहिए 50 टू 60% और डिपेंड करता है कि आप कौन से कॉलेज में एडमिशन लेते हैं। आपकी एज मिनिमम 17 होनी चाहिए और मैक्सिमम 35 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो अब देखते हैं कोर्स हाईलाइट, इस कोर्स से जुड़ी हर इंफॉर्मेशन जैसा कि हमने आपको स्क्रीन पर शो किया है। तो जैसा कि कोर्स लेवल होता है बैचलर, ड्यूरेशन होती है 3 साल, एग्जाम टाइप आप देखेंगे तो सेमेस्टर एग्जाम्स होते हैं। वहीं Eligibility की अगर हम बात करें तो 10+2 चाहिए होता है मिनिमम 50% मार्क्स के साथ, वो भी साइंस स्ट्रीम में। Admission Process के लिए आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं या फिर एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू। कोर्स फीस जो होता है वो 25,000 से 1,05,000 तक होता है। एवरेज स्टार्टिंग सैलरी जो आपको मिलती है वो तीन लाख से लेकर चौदह लाख रुपए पर एनम हो सकती है। एम्प्लॉयमेंट एरियाज की अगर हम बात करें तो आप जा सकते हैं कैटल ब्रीडिंग सेंटर्स में, डेयरीज में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में, लाइव स्टॉक फार्म्स में, लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट्स में, मिल्क प्लांट्स में, प्रोडक्शन में, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज में और भी बहुत जगह पर। जॉब प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो आप अप्लाई कर सकते हैं as a market development manager, area sales manager, product development manager, commodity trading manager, project manager, quality assurance और quality control manager, head of quality control, regional procurement manager और जूनियर रिसर्च एसोसिएट। तो अब अगर बात करें स्किल सेट्स की तो टीम वर्क यानी कि टीम के साथ कैसे आप मिलकर काम कर सकते हैं ये आपको आना चाहिए। हार्ड वर्क आपको करना पड़ता है। कमिटमेंट यानी कि आपका एक कमिटेड नेचर होना बहुत ज़रूरी है इस फील्ड में। ऑब्जर्वेशनल स्किल्स यानी कि आपका ऑब्जर्वेशन अच्छा होना चाहिए। तो अब देख लेते हैं कि अब आप इस कोर्स में एडमिशन कैसे ले सकते हैं। तो हमने आपको स्क्रीन पर सारे प्रोसेस शो किए हैं। अब आइए बढ़ते हैं कॉमन एंट्रेंस एग्जाम्स की तरफ। All India entrance examination for admission, joint employment test, engineering, agriculture and medical common entrance test, Madhya Pradesh pre agriculture test and Bihar combined entrance competitive examination. तो अब टॉप कॉलेजेस की अगर हम बात करें तो हमने आपको स्क्रीन पर अपनी वेबसाइट दी है, वहां पर जाकर आप इससे रिलेटेड सारे कॉलेजेस देख सकते हैं। अब देखते हैं कोर्स सिलेबस जो कि आपको पढ़ाया जाएगा, वो हमने आपको स्क्रीन पर शो किया है। आप वीडियो पॉज कर कर देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि आपको आगे क्या पढ़ना होगा। वहीं अब अगर बात करें एम्प्लॉयमेंट एरियाज की तो आप जा सकते हैं कैटल ब्रीडिंग सेंटर्स में, डेयरीज में, educational institutes, farms, logistics departments, production और मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज में भी। तो अब देखते हैं कौन सी पोजीशन पर आप अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि marketing development manager, area sales manager, product development manager, commodity trading manager, project manager और क्वालिटी एश्योरेंस या फिर quality control manager, head of quality control and regional procurement manager. जी हाँ, तो आप देखते हैं कि कौन सी कंपनीज आपको रिक्रूट करती है, जैसे कि Amul, ITC limited, Metro Milk, Reliance, Nestle, Vadilal. तो अब हम बात करते हैं Salary trends के बारे में। तो हमने आपको स्क्रीन पर हर प्रोफाइल के सामने उनका entry level, medium level and maximum level salary दिया है। तो जैसे कि प्रोफाइल्स हैं, market development manager 3.5 to 7.5 lakh, area sales manager 3 to 7 lakh, product development manager 3.8 to 8 lakh, Commodity trading manager 2.9 to 6.8 lakh, project manager 3 to 7.9 lakh. इसी के साथ हमने आपको ये Salary trends एक ग्राफ के थ्रू भी समझाने की कोशिश की है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं और आसानी से इस Salary trends को समझ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, अगली बार फिर मिलूंगी मैं एक नई वीडियो के साथ। और अगर आप भी चाहते हैं कि आपके टॉपिक पर हम वीडियो बनाएं तो हमें कमेंट करना ना भूलें।